अगर शेरसा देखकर आपको ऐसा लगा हो कि काश में सेना में होता, देश के लिए लड़ता, देश के लिए जान की कुर्बानी तक दे देता, तो जैभीम में सुरिया का किरदाद देखकर भी आपको ऐसा लगेगा कि काश में वकील होता, गरीबों के लिए, पिछणों के ल अपनी ही प्रडियूस की हुई मूवी में बाकी कलाकारों के लिए ज्यादा समय देना, ज्यादा एहमियत देना तो फिल्म की शुरुवात होती है इरलरों के खेत में चुहे पकड़ने से इरलर यानी मुसहर, यूपी, बिहार, जारकंड ये इस्टन गैंजटिक प्लेइन जो है वहाँ इने मुसहर कहा जाता है तो ये कहानी इरलर दमपती, रासाकर्ण और सिंगनी के द्वारा कहने की कोशिश की गई है रासाकर्ण को चोरी के एक जुटे इलजाम में अंदर कर दिया जाता है और इनके साथ अमानविय वहवार किया जाता है लोकप ब्रुटालिटी में इनके साथ क्या-क्या होता है यही कहानी है और जो होता है उसे उजागर करने के लिए कहाने की नायका यानि सिंगनी वकील चंद्रू के मदद से क्या क्या करती हैं ये कहानी का दूसरा हिस्सा है ज्यादा कुछ रिवील करके आपके लिए मुवी खराब नहीं करेंगे ये मुवी डिमांडिंग तो है अगर सीरियस मुवी देखने का इरादा नहों और समाज की सच्चाई समाज में क्या घट रहा है आज सच मुछ इस वक्त क्या घट रहा है इससे रूबरू होने का जैसे सूरिया को देखने पे आपका मन वकील बनने का करेगा वैसे ही कई ऐसे सीन है जहां सिंगनी को देखने पे आपको लगेगा कि काश में सिंगनी होता काश में इतना इंपावर्ट फील करता काश में इतना सशक्त फील करता और सशक्त से मेरा मतलब शक्तिशाली नहीं है अब जिन लोगों के साथ अच्छूटसा व्यावार किया गया हो जिने वंचित रखा गया हो पढ़ने ना दिया गया हो जिनके नाम जमीन नहों कोई उनके लिए समानता या equality महसूस करना भी श्रक्तिशाली महसूस करने से कम नहीं वैसे भी COVID काल में हम सब ने महसूस तो कर ही लिया है कि जब आपके छूने से भी औरों को खत्रा महसूस होता हो और आपको सोसाइटी से, लोगों से फिजिकल टच से भी वन्चित रखा जाए, आइसोलेट कर दिया जाए तो कैसा महसूस होता है Creativity या Cinematic Sense की बात करें तो बहुत कुछ ऐसा है इस मूवी में जो काबिले तारीफ है Director Akira Kurosawa की मूवी Seven Samurai का ये सीन जिसे विशाल भादवाद से लेकर कई डारेक्टरों ने ट्रिब्यूट देने की कोशिश की है इस मूवी ने भी इस सीन में किया है Crime Scene का Flashback और Replay में हर बार एक नई Information का उजागर होना Camera Angles से कैसे कहानी उजागर की जाती है ये कोई Director Nyanneville से सीखे जो Writer भी है इस कहानी के खेर Technical बाते तो बहुत सारी है जो इस मूवी को IMDB पे 9.7 की Rating दिलाती है लेकिन इस कहानी का एक मानवी एंगल भी है जो आपको मूवी देखने पे पता चलेगा अगर आप में एक बून भी मानपता है तो इस मूवी को देखने के दोरान आपकी आँखों से वो जरूर छलक उठेगा आपके साथ फिर किसी मोड पे बहुत जल्द मुलाकात होगी तब तक के लिए अजाज़त दीजिए जै भीम